नमस्कार दोस्तों, SSC gd constable भर्ती 2021 को लेकर जो इंतजार आप लगातार कर रहे हैं वो आपका इंतजार आखिर आज खत्म हो चुका है। मतलब यहाँ पर दोस्तों कल देर रात को ऑफिशियल नोटिफिकेशन SSC की साइट पे डाल दिया गया। बिल्कुल आप यहाँ पर देख सकते हो 9 तारीख को 9 अप्रैल को ये नोटिस डाला गया था जो कि SSC gd constable के रिगार्डिंग था। अब बात आती है कि मई में आपके जो फॉर्म शुरू होंगे तो इस बार क्या आपको एज क्रिटेरिया में छूट क्या दी जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर बात करें एक मई से आपके ऑनलाइन शुरू होने की बात की जा रही है, उसके साथ आयु में छूट मिलेगी कि मिलेगी तो लगभग कितने साल की आयु में छूट इस बार आपको मिल सकती है। नेगेटिव मार्किंग, बिल्कुल दोस्तों क्या नेगेटिव मार्किंग इस बार लागू हो जाएगी, क्योंकि पहली बार SSC ने दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम लिया है तो उसमें भी नेगेटिव मार्किंग लागू की गई है, क्योंकि जो कट ऑफ का लेवल वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इन सब को देखते हुए नेगेटिव मार्किंग आखिर लागू की जा रही है। नॉर्मलाइजेशन इस बार भी होगा या नहीं, बिल्कुल दोस्तों इस वीडियो में इसी के बारे में पूरी जानकारी आपको डिटेल से बताएंगे। साथ ही नॉर्मलाइजेशन में कैसे आपको फायदा मिलेगा। पिछली भर्ती में 2018 SSC gd constable में बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिनके दोस्तों 10 से लेकर 15 नंबर तक बढ़े थे और उन सभी का फाइनली सिलेक्शन भी हुआ है। तो दोस्तों इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताएं। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पर अगर आप पहली बार आए और आगे आने वाली SSC gd constable भर्ती 2021 से जुड़ी हर प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, ताकि हमें पता चले कि कौन से राज्य के युवा है जो ज्यादा SSC gd constable में भर्ती होने के इच्छुक है। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहां पर आप देख लीजिएगा हम SSC की साइट पे है और अब आपको SSC gd constable भर्ती 2021 के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। सबसे पहले बात करेंगे कि एज क्राइटेरिया में क्या छूट मिलेगी या नहीं। तो बिल्कुल दोस्तों सबसे पहले उसी के बारे में हम पूरी जानकारी आपको डिटेल से बता देते हैं, क्योंकि इस बार का आपका जो रिक्रूटमेंट होगा उसमें आपके एनआईए, एसएसएफ के साथ सीआईएसएफ, SSB, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, असम राइफल और बीएसएफ के पदों पर यह रिक्रूटमेंट होगा। क्या इस बार भी कोई बड़ा बदलाव SSC कर सकती है SSC gd constable recruitment में, क्योंकि लंबा समय हो चुका है 2018 के बाद में, अब लंबे समय के इंतजार के बाद 2021 में बड़ा रिक्रूटमेंट आने जा रहा है और लगभग रिक्रूटमेंट की बात करें तो अस्सी हजार प्लस रिक्रूटमेंट होने के चांसेज है। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि दिल्ली जो आपकी SSC gd constable है उसकी एज क्राइटेरिया में छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो कितने साल तक मिलने के चांसेज है। दोस्तों यहां पर आप देख लीजिएगा एज लिमिट, ये SSC का उसके साथ ही पैरामिलिट्री फोर्सेज का ऑफिशियली एज क्राइटेरिया है, जो कि जनरल कैंडिडेट है, जो जनरल कैटेगरी से जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उनकी एज अगर 18 साल से लेकर 23 साल तक है तो वो सभी इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाते हैं। उसके साथ ही दोस्तों अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है तो ओबीसी के कैंडिडेट 26 साल तक अप्लाई कर पा रहे थे। उसके साथ एससी और एसटी की बात करें तो एससी और एसटी के 28 साल तक अप्लाई कर पा रहे थे।
लेकिन दोस्तों 2020 में भी वैकेंसी नहीं आ पाई, 2019 में भी रिक्रूटमेंट नहीं आया और अब 2021 में आया। बात आती है कि 2018 की भर्ती में पिचासी हजार कैंडिडेट, सॉरी पिचानवे हजार कैंडिडेट थे जो मेडिकल फिट थे और मांग यही थी सभी अभ्यर्थियों की कि सभी मेडिकल फिट कैंडिडेटों को भर्ती किया जाना चाहिए, जबकि वैकेंसी आपकी साठ हजार के लगभग थी। जबकि गृह मंत्रालय ने यह पहले ही बता दिया था कि एक लाख ग्यारह हजार से ज्यादा वैकेंसी खाली पड़ी है, क्योंकि लंबा समय हो चुका था। 2021 में अब ज्वाइनिंग हुई है उनकी, तो उनमें काफी ज्यादा कैंडिडेट, लगभग पच्चीस हजार के लगभग कैंडिडेट ऐसे थे जिनको बाहर कर दिया गया था मेरिट लिस्ट के नाम पर। तो उन सभी अभ्यर्थी जो लगातार जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उन सभी की मांग यही थी कि सभी मेडिकल फिट को ज्वाइनिंग दी जाए। लेकिन SSC के कई बड़े अधिकारी वहां पर पहुंचे और उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन आपको एज में छूट दी जाएगी, क्योंकि उनमें काफी ज्यादा कैंडिडेट ऐसे थे जो ओवरेज होने वाले थे। तो उन्होंने कहना था कि आपको एज में छूट दे दी जाएगी। तो हो सकता है दोस्तों इस बार आपको एज में छूट मिल जाएगी, कम से कम एक साल की एज में छूट तो आपको मिलेगी। हो सकता है दोस्तों दो साल की भी अगर आपको छूट मिल सकती है। अगर दो साल की छूट मिलती है तो जनरल कैटेगरी वाले जो भी कैंडिडेट हैं वो पच्चीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे, जबकि बात करें ओबीसी वाले कैंडिडेट वो अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर पाएंगे, जबकि एससी और एसटी के कैंडिडेट है वो तीस साल तक इस भर्ती के लिए SSC GD constable 2018 के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों हो सकता है अभी, क्योंकि जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक हम कंफर्म नहीं कर सकते, लेकिन जो SSC 2018 के कैंडिडेट थे जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, वहां पर SSC के कुछ कर्मचारियों ने इसे बोला है। साथ ही यहां पर लंबा समय हो चुका है क्योंकि बहुत सारी वैकेंसीज में एज में छूट दी जा रही है, तो इन सबको देखा जाए तो हो सकता है आपको भी एज में छूट मिल जाए। अगर एज में छूट मिलती है तो काफी अच्छी बात है, क्योंकि काफी ज्यादा, ज्यादा युवा ऐसे हैं तो 2018 की भर्ती में भी फाइनल मेरिट लिस्ट में रह चुके हैं और अब उनको इंतजार है कि इस भर्ती में क्या हम क्राइटेरिया में शामिल हो पाएंगे नहीं, तो उनके लिए अच्छी बात है। दोस्तों इस भर्ती के लिए दसवीं पास वाले सभी कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। बिल्कुल दोस्तों कहीं यहाँ पर आपने देखा हो कई अभ्यर्थी कमेंट कर रहे हैं कि सर क्या इस बार SSC GD constable की वैकेंसी बारहवीं पास वालों के लिए आएगी, तो बिल्कुल नहीं दोस्तों। दसवीं पास अगर आप है, आपने भारत के किसी भी राज्य से किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से अगर आपने दसवीं पास किए, आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके साथ ही दोस्तों आपको मैं कुछ बातें और बता देता हूं। आपका जो एग्जाम होगा उसमें सबसे पहले आपका सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। दोस्तों सीबीटी होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और टोटल आपकी जो वैकेंसी होगी उनमें उन वैकेंसी का बारह गुना कैंडिडेटों को क्वालिफाई किया जाएगा फिजिकल प्रोसेस के लिए, और फिजिकल ऑल ओवर इंडिया होने वाला है और लगभग सभी सेंटरों में। ऐसा नहीं होगा कि फिजिकल है वो सीआईएसएफ के ही सेंटर में होगा, सभी सेंटरों में, चाहे वो सीआईएसएफ हो, बीएसएफ, असम राइफल, आईटीबीपी, असम SSB, इन सभी के यहाँ पर फिजिकल आपका करवाया जाएगा। और जो भी कैंडिडेट फिजिकल क्वालिफाई होंगे उन सभी के छह गुना ही कैंडिडेटों को, छह गुना कैंडिडेटों को मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा।
और मेडिकल में जो कैंडिडेट मेडिकली फिट होंगे उन सभी को फाइनल मेरिट लिस्ट के आधार पर फाइनल सिलेक्शन आपका करवाया जाएगा। अब बात आती है यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन एक मई को आने जा रहा है। ऐसे में क्या एग्जाम डेट है वो आपके अगस्त ही रहने वाली है, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन SSC ने पहले बताया था कि आपका एग्जाम दो से लेकर 25 अगस्त 2021 तक चलने वाला है। अगर आपका एग्जाम दो से लेकर 25 अगस्त 2021 को होगा तो आपको काफ़ी कम समय मिलेगा। और दोस्तों कोरोना काल में सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो तैयारी करने वाले कोचिंग संस्थान है वो बंद पड़े। ऐसे में दोस्तों आपको तैयारी करने के लिए हम आपके लिए स्पेशल बुक लेके आए। चाकसू पब्लिकेशन की तरफ से SSC GD constable के लिए काफ़ी अच्छी बुक है। 2018 में भी बहुत सारे कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए हैं इस इस बुक को पढ़ने के बाद में, क्योंकि ये आपकी सफलता की कुंजी आप इसे मान सकते हो। यहाँ पर आपको 20 प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, जिसमें आठ आपको सोलोड पेपर मिलेंगे, जो कि 2011 से लेकर 2019 की सभी SSC GD constable की परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है। साथ ही बत्तीस प्लस आपको बहुविकल्पीय प्रश्न भी आपको दिए जाएंगे। काफी अच्छी बुक है बिल्कुल दोस्तों, 20 प्रैक्टिस सेट के साथ में विथ आंसर की, और आंसर की के साथ में आपको पूरा सॉल्यूशन भी दिया जाएगा। बिल्कुल दोस्तों अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप घर बैठे उसका सॉल्यूशन दे के आप अच्छी तैयारी करके इस बार SSC GD constable में सिलेक्शन लेने का मौका पा सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां जाके आप इसे खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए और आगे आने वाली SSC GD constable भर्ती 2021 से जुड़ी हर प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।